फ्रेंड्स, हम लेकर आए हैं आपके लिए चिकन कोरमा रेसिपी, जिसके लिए हमने लिया है 600 ग्राम पर चिकन और उसके लिए हमने दो प्याज लिए हैं बड़े साइज़ की और एक प्याज को हमने भूनकर उसको कूट लिया है और आधा कटोरी हमने लिया है तेल और लिया है हमने कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं। ड्राई फ्रूट में हमने नारियल का बुरादा लिया है और लिए हैं एक चम्मच मगज़, एक चम्मच चिरौंजी और एक चम्मच से कुछ कम खसखस, चार काजू। चलिए इसको हम पीस लेते हैं और चलते हैं अपने गैस की तरफ। हमने तेल डाल दिया है कढ़ाई में। अब इसमें हम डाल देंगे प्याज। हमने प्याज को डाल दिया है। इसको अच्छे से हम भून लेंगे और इसको भून भूनेंगे तो इसको बार बार हम चलाते रहेंगे ताकि ये हमारे नीचे लगे नहीं तले में कढ़ाई के। फ्रेंड्स, इसको लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भूनना है। देखिए हाँ, अभी हमारी प्याज लगभग भुन चुकी है। बहुत डार्क हम इसको नहीं भूनेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे अपना जो हमने चिकन लिया था चिकन को। अब चिकन को डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे चिकन को भी। अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच, जितना आपको टेस्ट में लगे आप उतना ही नमक इसमें डाल दीजिएगा। और इसको अच्छे से हम हाई फ्लेम पे भूनेंगे ताकि हमारे चिकन में कोई स्मेल ना रहे। अब इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी दही, जो कि है 100 ग्राम के करीब। छोटी कटोरी से हमने डाला है इसमें दही। अब इसको भी अच्छे से हम चलाएंगे ताकि ये हमारा दही इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और फटा-फटा नहीं लगे। लगभग हमारा दही इसमें अच्छे से मिक्स हो चुका है, फटा-फटा नहीं लग रहा है। इसमें अब डालेंगे हम कुछ मसाले। लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच डालेंगे हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट। और इसमें डालेंगे हम कुछ खड़े मसाले, जिसमें लिया है ज़ीरा, एक सफ़ेद इलायची और काली मिर्च पाँच और एक लौंग लिया है। दो तेज़ पत्ता डालेंगे हम इसमें और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे हमने जो ड्राई फ्रूट लिए थे उनको हमने पेस्ट बना लिया था। अब इसको हम मिक्स कर देंगे चिकन में। जो भी हमारी सामान है सबको हम मिक्स करते जाएंगे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच मलाई, जो हमने ताज़ा मलाई ली थी, और डालेंगे हम इसमें तीन चम्मच देसी घी। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे आधा एक गिलास पानी। उतना पानी डालेंगे जिससे कि हमारा ये चिकन गल जाए। और इसको ढक के पकाएंगे। पकने के बाद, कुछ पकने के बाद हमारा चिकन इस तरह से दिखने लगा है। लगभग आधा, आधी स्टेज पर वो पक चुका है। इस चिकन को बनाने का बहुत ही आसान तरीका है कि आप सारे मसाले डाले जाएं। ये हमने डाला है जायफल, दालचीनी और जावित्री का पाउडर एक छोटी चम्मच। और इस इस स्टेज पर डालेंगे हम प्याज को अपनी जो कुटी हुई थी। अब इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। लगभग ये हमारा चिकन तैयारी हो चुका है। अब इसको भी हम थोड़ा और पकाएंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से बनाइएगा चिकन, बहुत ही आसान भी लगेगा आपको इस तरह से बनाना चिकन, और टेस्टी भी बहुत ही बनता है। अब इसको हम ढककर थोड़ी देर के लिए पकाएंगे इसको। ये हमारा पक चुका है, करीबन भुन गया है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। जितना आपको पतला या गाढ़ा रखना है आप उसी के हिसाब से पानी डाल दीजिएगा आप इसमें। मैंने इसमें कम ही पानी डाला है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला, मुझे गाढ़ा ही रखना था।
आप अपने हिसाब से डालिएगा। अब इसको हम ढककर दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये अपना ऑयल ऊपर आ जाए। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा कोरमा बनके लगभग तैयार है और इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। आप भी इस तरह से कोरमा बनाइएगा और पूरे परिवार को खिलाइएगा। चलिए इसको करते हैं सर्व। प्लेट में निकाल लेंगे इसको। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा चिकन बनके तैयार है। फ्रेंड्स, कैसे लगा हमारा chicken banane ka tarika? आप भी इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। और कैसा कैसा लगा आपको हमारा बनाने का तरीका कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को करिएगा लाइक शेयर। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।